गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel study with ravi thakur पर। चलिए आज की the Hindu editorial vocabulary की शुरुआत करते हैं। वोकैबुलरी के पीडीएफ के लिए आप मुझसे टेलीग्राम ग्रुप पे जुड़ सकते हैं। मेरे टेलीग्राम ग्रुप का नाम है study with ravi thakur. तो इस डॉक्यूमेंट का जो पीडीएफ है आपको मेरे टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगा। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी डाल दूंगा, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके उसे एक्सेस कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वोकैबुलरी। आज की वोकैबुलरी का पहला वर्ड है इंसेसेंट। इंसेसेंट यहाँ पे एडजेक्टिव की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है ऐसी कोई प्रक्रिया, ऐसा कोई काम जो चलता रहे, निरंतर लगातार चलता रहे, उसको बोला जाएगा बिना रुके, उसको बोला जाएगा incessant. An incessant process और activity is one that continues without stopping, that is called incessant. Next word है विलिफिकेशन। विलिफिकेशन यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी की मानहानि करना, उसकी निंदा करना या फिर उसको कलंकित करना, उसको बोला जाता है vilification. A rude expression intended to offend or hurt, that is called vilification. Next word है डायाट्राइब। डायाट्राइब यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है निंदा करना या हम बोल सकते हैं भाषण देते हुए किसी की कठोर आलोचना करना, उसको बोला जाएगा इंग्लिश में diatribe. A diatribe is an angry speech or article which is extremely critical of someone's ideas or activities. That is called diatribe. Next word है contravenes. Contravenes यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी भी बात का या कानून या नियम का उल्लंघन करना, उसको भंग करना, उसको बोला जाएगा contravenes. To break a law or a rule, that is called contravenes. Next word है हर्ल। हर्ल यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है जो एडिटोरियल में यूज हुआ है, किसी की बेइज्जती करना, उसकी निंदा करना, डिफेम करना किसी को। और एक और अर्थ भी होता है इसका हर्ल का, किसी की तरफ जोर जोर से कोई चीज फेंकना, कोई मारना चीज किसी की तरफ, तो उस, उसको भी बोला जाएगा hurl. If you hurl abuse और insults at someone, you should insult at them aggressively, that is called hurl. Next word है एस्पिरेशंस। एस्पिरेशंस यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है हमारी इच्छाओं से होता है इसका, इसका मतलब इच्छा होना किसी भी काम को या कोई प्राप्त करने की इच्छा होना, लालसा होना या महत्वाकांक्षा होना, उसको बोला जाएगा इंग्लिश में aspirations. Someone's aspirations are their desire to achieve things, that is called aspirations. Next word है रीटरेट। रीटरेट यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी बात को दोहराते रहना, जोर देकर किसी बात को बार बार कहना, उसको बोला जाएगा reiterate. If you reiterate something, you say it again, usually in order to emphasize it, that is called reiterate. Next word है डेवोल्यूशन। डेवोल्यूशन यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है जो राज्य सरकार होती है, सेंट्रल गवर्नमेंट होती है, उसके द्वारा अधिकारों का राज्य सरकार को हस्तांतरित कर दिया जाना, या किसी भी जो बड़ा कोई ऑर्गेनाइजेशन है उसका किसी छोटी ऑर्गेनाइजेशन में उसका अधि, अपने अधिकारों का हस्तांतरण कर देना, किसी को अथॉरिटी को दे देना, अपनी किसी नीचे तबके के ऑर्गेनाइजेशन को या व्यक्ति को अपने अधिकारों को सौंप देना। इंग्लिश हिंदी में बोला जाता है उसको विकेंद्रीयकरण करना और इंग्लिश में बोला जाएगा devolution. The act of giving political power from central to local government, that is called devolution. Next word है रिकॉन्सिलिएशन। रिकॉन्सिलिएशन यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है दो लोगों या दो समूहों के बीच कोई झगड़ा है और उस झगड़े होने के बावजूद उन दोनों के बीच आपस में समझौता करना, उनका मिलान करना या उनको एक बार पुनः पुनर्मिलन करना, दोबारा से उनको फ्रेंड्स बना देना, मित्र बना देना, तो उस प्रक्रिया को बोला जाएगा reconciliation. Reconciliation between two people और countries who have quarreled is the process of their becoming friends again, that is called reconciliation. Next word है स्केप्टिसिज्म। स्केप्टिसिज्म यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी के प्रति अविश्वास होना या संदेह की भावना रखना, संदेहवाद होना, उसको बोला जाता है इंग्लिश में scepticism. Scepticism is great doubt about whether something is true or useful, that is called scepticism. Next word है एप्रोबेशन। एप्रोबेशन यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी भी चीज को करने की अनुमति प्रदान करना, अपनी स्वीकृति प्रदान करना या हम बोल सकते हैं समर्थन देना अपना, उसको बोला जाएगा इंग्लिश में approbation. Approbation is approval of something और एग्रीमेंट और agreement to it, that is called approbation. Next word है डिफरमेंट। डिफरमेंट यहाँ पे नाउन की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी काम को कुछ समय के लिए टाल देना या उसको स्थगित कर देना, कैंसिल कर देना, उसको बोला जाएगा deferment. Deferment means arranging for something to happen at a later date, that is called deferment. और आज के vocabulary का अंतिम शब्द है कर्ब्ड। कर्ब्ड यहाँ पे वर्ब की तरह यूज हुआ है। इसका मतलब होता है किसी भी अप्रिय चीज को नियंत्रण में लाना, उसको या प्रतिबंधित कर देना, उसको बोला जाएगा इंग्लिश में curbed. To limit और control something, specially something bad, that is called curbed. तो ये आज के vocabulary का अंतिम शब्द था। यदि आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो, हेल्पफुल लगा हो, वीडियो से कुछ आपने सीखा हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। तो आज के vocabulary में इतना ही। Thank you, thanks for watching.